हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो है हमारी लौंग और दिए के ऊपर कि आप शनिवार को कुछ ऐसे उपाय करें जिससे कि शनि महाराज जी प्रसन्न हो जाएं। तो चलिए जानते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। शनिवार के दिन सुख समृद्धि पाने के लिए आप करें longkeupay. शनिवार को दीपक जलाते वक्त उसमें लौंग डालने से आपके जीवन में परिवर्तन आ सकते हैं। लौंग एक महत्वपूर्ण मसाला है जिसका उपयोग न केवल खाना पकाने में किया जाता है बल्कि यह पूजा पाठ और धार्मिक अनुष्ठानों में भी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार को लौंग डालकर दीपक जलाने से शनिदेव की कृपा प्राप्त होती है और आपकी फूटी किस्मत में भी सुधार हो सकता है। लौंग को देवी देवताओं के लिए विशेष रूप से प्रिय माना जाता है। इसे जलाने से न केवल शनिदेव प्रसन्न होते हैं बल्कि यह आपके स्वास्थ्य और धन में भी सुधार ला सकता है। लौंग में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो मानसिक तनाव और नकारात्मकता को दूर करने में मदद करते हैं। दीपक जलाते समय ध्यान रखें कि दीपक का स्थान स्वच्छ और पवित्र हो। इसके अलावा कोशिश करें कि दीपक जलाने के दौरान आप कुछ समय ध्यान लगाएं और जब आप शनिवार की रात दीपक जलाने की सोचते हैं तो सबसे पहले दीपक को अच्छे से साफ करें, फिर उसमें दो या तीन लौंग डालें, उसमें सरसों का तेल या घी डालकर दीपक को जलाएं। दीपक जलाते समय अपने मन में अच्छे विचारों और इच्छाओं को रखें। लौंग का जलते दीपक में होना आपके चारों ओर सकारात्मकता ऊर्जा का संचार करते हैं, जिससे बुरे प्रभाव कम होते हैं और आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है। यदि आप शनिवार को शनिदेव की विशेष पूजा चाहते हैं तो लौंग के साथ कुछ अन्य सामग्री जैसे काले तिल, काले चने और गुड़ भी दीपक में डाल सकते हैं। इसके अलावा लौंग की खुशबू आपके आसपास की नकारात्मक ऊर्जा को दूर करती है। यदि आप किसी विशेष इच्छा या समस्या का समाधान चाह रहे हैं तो दीपक जलाते हुए उसे अपने मन में रखें, इससे इच्छा जल्दी पूरी होती है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी एक छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।